हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस लेक्चर में हम लोग सूपर ट्रेट के मोस्ट इंपॉर्टन कोशन के बारे में डिस्कस करेंगे लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा हुआ कि हम लोगों ने फाइफ most important question के बारे में हम लोगों ने बात की हुई थी और किसकी बात की हुई थी जो 6 69,000 जो 6 जनवरी को exam हुआ था उसके 5 most important question हम लोगों ने अलड़ी देख चुके हैं तो उसी के आगे हम लोग continue करेंगे आज भी हम लोग 5 to 6 5, 5 ये 6 most important question के बारे में बात करेंगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से request है कि आप लोग चैनल को subscribe कर लें जिससे कि आप लोगों जो है important notification मिलती रहें तो आज का जो पहला question होगा friends वो क्या होगा उसको मैं आप लोगों दिखा देता हूँ कि जो question होगा यहाँ पर यह question है इसको आप लोग देख सकते हैं अच्छे से यह question number यहाँ पर question number है 149 इस series में 149 है और यह आप लोगों को दिखेगा लिखा हुआ एक धन चक्रवद व्याज की दर से 15 वर्सों में दो गुना हो जाता है यह 8 गुना कब होगा 30 वर्सों में, 40 वर्सों में 45 वर्सों में, 60 वर्सों में इसका English जो है conversation इधर लिखा हुआ है translation आप लोग यहाँ से देख सकते हैं a sum of money doubles itself in 15 years with compound interest it will become 8 times in 30 years 40 years, 45 years, 60 years I hope आप लोग उने question को ध्यान से देख लिया होगा और अब मैं इसके solution की और आता हूँ तो यहाँ पे सबसे बड़ा logic एक यह है friends कि जो है compound interest का formula जो होता है तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे यह कह रहा है फिर से आप लोग question को remind कर लिजेगा I hope सबसे अच्छा काम यह है कि जैसे मैं कहूं तो आप लोग question को write down कर लिए यहाँ पे लिखा हुआ एक धन चक्रवद व्याज की दरसे 15 वर्सों में दो गुना हो जाता है तो formula हमारे पास we know that the compound interest formula A is equal to P bracket में 1 plus R to power R by 100 और उपर power क्या होती यहाँ होती तो यहाँ पे A क्या है यह मिस्र धन है यह मूल धन है जिसकों लोग principal value बोलते हैं और यह amount है यह R rate है यहाँ पे YN लिखा हो है question में यह कहा रहा है एक धन चेक्रवद व्याज की दरसे 15 वर्सों में दो गुना हो जाता है जो कुछ भी था P था तो 15 वर्सों में कितना हो गया 2 P हो गया कितना हो गया दो गुना हो गया कितना हो गया दो गुणा हो गया अब यहाँ पर यह क्या क्या होगा यह उतना ही रहेगा और मिल जाएगी 1000 और यह कितना और सुने से बाद कहे रहा है कि आठ गुणा कब होगा तो यहाँ से कब होगा समय पूछ रहा है तो यहाँ पर P हो जाएगा कितना होगा यहाँ से P से P कटा यहाँ पर 8 यहाँ यहाँ इसको 8 को हम लोग लिख सकते हैं 2Q ओके यहाँ से यह हो गया अब यहाँ पर 2 की जगह पर क्या लिखा हूँ यह लिखा हुआ तो इसको क्या लिख सकते हैं 2 की जगह पर यह इसको लिख सकते हैं लोग यहाँ से कितना लिख सकते हैं 1 प्लस R by 100 और की पावर 15 इसकी होल पावर 3 ओके यहाँ से 1 प्लस इसको ओरल भी कर सकते हैं डारेट कर सकते हैं बस कल्कुलेट मैं कार रहा हूं तो यहां से इसको देख सकते हैं यह हो जाए कितना 45 1 प्लस यह आप्टर कमपरेजन n is equal to 45 years ओके तो पंद्रा वर्स 45 सालों में 45 वर्सों में जो उसका amount होगा वो 8 गुना हो जाएगा कितना हो जाएगा 8 गुना हो जाएगा तो आप लोग question को देख लीजेगा इसके बाद हम लोग आगी बढ़ते हैं next question पर तो मैं उस question को पहले दिखा देता हूं इसके बाद इसको रफ करता हूं question number है यहां से 147 आपको ध्यांस देख लीजेगा 147 यहां पर लिखा हुआ है आई होग अब साब दिख लाओगा एक आयत की लंबाई question को ध्यांस देख लीजेगा यह question है एक आयत की लंबाई 25 एक आयत की लंबाई में 25% की ब्रद ही होती है उसकी चोड़ाई कितने प्रसत घटा दी जाए उसका 6 त्रफल एक समान बना रहा है कितर इंग्लिस में लिखा हुआ है तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है मैं उसको आप लोग किलियर करता हूँ कि actual में कहे कह रहा है क्या कह रहा है यहाँ पे एक आयत है question को मैं बोल दे रहा हूँ आयत की लंबाई कोई भी आयत रहा हुआ हो कोई भी आयत रहा हो और कह रहा है कुछ भी अगर यहाँ पे कोई भी यह आयत रहा होगा यह है original आयत मेरी बात ध्यान समझना क्या है यह original आयत है यह original आयत है इसकी लंबाई कितनी है L है लंबाई कितनी है L है और चौड़ाई कितनी है B है तो इसका जो एरिया होगा अगर इसका एरिया अगर हम लोग निकालेंगे तो कितना आएगा LN too b आएगा अब यहां पर यह कह रहा है कि इसकी लंबाई को 25 पॉर्संट बढ़ा दिया जाता है यहां पे क्या हुआ इसकी लंबाई को बढ़ा दिया गया है कितना बढ़ा दिया है कि 25 जब बढ़ाया जाएगा obviously इसकी चौड़ाई जो होगी कुछ कम होगी कब कब होगी जब area same होगा जब area same होगा तो obviously क्या है अगर यह 25% बढ़ती है तो यह मान चलते हैं यहां से हो जाएगी यह L2 हो जाएगी कुछ भी रही हो तो यह क्या हो जाएगी यह L2 हो जाएगी अब यह क्या हो जाएगी यह B2 हो जाएगी चाए घटे चाए बढ़े तो यहां से घट रही है तो क्या हो जाएगी B2 लेकिन दोनों का area same रहेगा ये भी A है तो ये भी A ही रहेगा अब यहाँ पर कह रहा है कि जो L2 है वो क्या है 25% बढ़ जाती है तो यहाँ से L2 अगर हम लोग निकालेंगे तो 25% बढ़ेगी अगर ये 100 रहा होगा तो ये कितना हो जाएगी 125 हो जाएगी 125 पचीस पचीस चोखो सो तो ये हो जाएगा कितना 5 बढ़े 4L हो जाएगा L2 की वैलू अब B2 की जो है B2 निकालना है B2 निकालने के बाद क्या करना है B2 कितने परसेंट घटा दिया जाएगी तो यहाँ से लंबाई जो area जो बाद वाला आएगा वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा L2 into B2 ओके तो L2 की वैलू जो होगी वो कितनी है 5 बढ़े 4L है और B2 की वैलू B2 है और ये दोनों इसके same है यहाँ का जो area है दोनों का हम लोग same कर देते हैं जब same करेंगे ये कितना हो जाएगा L into B हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा 5 बढ़े 4L into B2 ओके तो यहाँ से L से L cancel out हो जाएगा तो यहाँ से B2 अगर हम लोग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा B2 आएगा 4 बढ़े 5 उल्टा हो जाएगा और into में b हो जाएगा ओके friends तो यह क्या हो गया b2 हो गया अब b2 कितना यानि जो भी original था उसका कितना हो जाएगा 4 बटे 5 हो जाएगा तो अब हुआ कितना है अगर इसको अगर हम लोग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा वैसे यहां से देखेंगे तो इसको अगर percentage निकालेंगे तो निकालाएगा लेकिन मैं वहां से एक नया formula आप लोग बना करके दिखा देता हूं कि जो भी घटेगी जो भी यानि decreased कितनी हो रही है यहां से लिखेंगे हम decreased breath decreased percentage decreased breath breath के मतलब हो गया चोड़ाई ओके इसका मतलब क्या है यहां पर चोड़ाई तो अगरा साब लोग यह भी दें यह घटी होई है तो यहां से इसकी value होगी क्या b minus b2 upon b into 100 percentage के लिए तो यहां से b कितना है b तो b ही है b2 कितना है 4 बटे 5 b है नीचे कितना है वो भी b है यह कितना है percentage के लिए है तो यहां से बस solve करना है answer आ जाएगा तो यहां से b को हम common करेंगे तो 1 minus 4 by 5 और नीचे b से b cancel into 100 तो यहां से कितना आ जाएगा इसमें घटाएंगे तो यह हो जाएगा एक बटे 5 हो जाएगा into 100 तो कितना हो जाएगा यह 20% आई होब समझ में आ गया होगा इस formula को आप लोग no down कर लिजेगा ओकी यह हो गया next question बहुत ही simple है question निहायती simple है इसको आप लोग देख लिजेगा यहां से जो important question है यह नहीं बताना चाहिए मैं आप लोग उनको जो है दिखा रहा हूँ यहां पर question को आप लोग focus कीजिएगा 145 पे यह 145 145 में कह रहा है 145 पे कह रहा है यह दि किसी संख्या का 20% 120 होट उस संख्या का 120% कितना होगा इधर इंगलिस में देख लिजेगा if 120 is 20% आप नमबर then 120% आप देट नमबर विल बी तो कितना होगा मैं फिर से यहां पे भी इसमें बोड पे भी लिख देता हूँ क्या कह रहा है कह रहा है कि किसी संख्या का कोई एक ऐसी संख्या है मा लेते हैं कोई नमबर है X है नमबर क्या है नमबर क्या है X है इस नमबर का 20% X का X का एक मिनिट पेंचेंड कर लेते हैं X का 20% कितना है 120 है तो सबसे पहले X की वेलू निकाल लेते हैं तो यहां से कितना हो जाएगा 100 120 तो बीस पांच सो 12 पंचे साथ तो यहां से X की कितना आ जाएगा 600 आ जाएगा अब इस X का 120% कह रहा है X का 120% दैट इस 600 का 120% यहां से कटा तो बरचंग 72 720 यही आंसर ओके ऐसे ही कोशन आप लोग जो upcoming जो भी एक्जाम होगा उसमें भी ऐसे कोशन आप लोग देखने को मिल सकते हैं इसके बाद एक कोशन है उस कोशन को करने से पहले हम लोग कोशन करते हैं एक मिनट देख लेते हैं कौशन स्टार्ट किया जाए यह कोशन है बहुत ही ध्यान से देख लेख लेख लोग कोशन नमबर यहाँ से है 140 ध्यान से देख लेख लिखा हुआ है यदि रूट 2916 इस इक फिप्टीफोर देन इस तरह की वैलूस निकान ली हैं दसमलो में रूट दसमलो 2916 दसमलो 2916 दसमलो 002916 004 टाइम जीरो है 2916 वहीं इंग्लिस में भी लिखा हुआ है इंग्लिस में वह हिंदी में इस कोशन में कोई बहुत बड़ा फरक नहीं होने वाला है और आप लोग इसको ध्यान से देख लिजेगा कि इसकी वैलू आएगी कैसे है इसको में लोग simplify कैसे करेंगे जो लिखा है मैं पहले उसको पूरा लिख देता हूँ क्या लिखा हुआ है उसको देख लेते हैं यहाँ पर given क्या है given क्या है उसको देख लेते हैं if given क्या है root में 2916 इसकी वैलू दी हुई है friends 54 और किसकी वैलू find out करनी है इसकी वैलू find out करनी है 29.16 and plus 0.2916 plus 0.002916 and plus लास्ट में वैलू लिखी हुई है 4 times 1, 2, 3, 4 29 यह करना है तो इसमें हम लोग करेंगे क्या है यहाँ से इसका दसमलाव हटाएंगे यहाँ पर क्या करेंगे जीरो तो कुछ इस तरीके से मिलने को मिलेगा हम ले किस तरह देखने को मिलेगा किस तरह से देखने को मिलेगा रूट 2916 बटे 10 अब रूट के बाहर है यह and plus रूट 2916 बटे 10 धाद्दो यानि 100 मिलेगा रूट 2916 10 धाद 3 यानि की 1000 मिलेगा रूट लास्ट वाला यहाँ से किंदना बचे यानि की 10,000 तो 40 मिलेगा अब यह क्या है इसकी वैलू 54 है सब जगा है तो 54 हम लोग कामन कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 54 कामन यह मिलेगा 10 प्लस 1 अपन 10 कीउब अब यह किसमे है GP में है जो है यह किसमे है GP में है जिसको हम लोग बोलते है गुड़ोतर श्रड़ी अब यहाँ पर इसका सम निकालना है तो इसके लिए सम के लिए दो फार्मले होते है एक क्या होता है यानि कि n term के लिए क्या होता है a और आगे होता है 1-r to power n upon 1-r जब r की value क्या हो less than 1 हो एक और formula होता है यह होता है उल्टा हो जाता है बस r-1 जब r की value greater than r equal to 1 हो तो इस तरीके इस formula greater than 1 के वल greater than होना चाहिए तो यहाँ पर क्या है r की value एक बटे 10 है इसलिए यह वाला formula लगेगा ओके तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं यह हो जाए कितना यह हो जाएगा 54 और a की value है 1 upon 10 है ओके और 1- होगा यहाँ पर क्या होगा 1- तो 1- के लिए क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर तो 1 तो 1 ही है 1- r है वो भी क्या है एक बटे 10 है और यहाँ पर n की value कितनी है 4 है टर्म 1,2,3,4 इसलिए नंबर आप टर्म कितने है 4 तो यहाँ पर कितने हो जाएगे 4 और नीचे कितना हो जाएगा 1- 1 by 10 इसको solve कर लेंगे तो यहाँ से इसका value आ जाएगा 54 यह हो जाएगा 10 यह हो जाएगा 10 बटे 9 और यह हो जाएगा कितना यहाँ पर जो value मिलेगी क्या होगी 10 घाचार माइनस 1 बटे 10 घाचार इसको हम उपर solve कर देते हैं बहुत ही easily calculation आ जाएगा ज्यादा cutter cutter करने जोट नहीं तो यहाँ से हो जाएक कितना यह 96-54 हो जाएगा 10 से 10 cancel out हो जाएगा 10,000 में एक घाटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 6 10,000 में एक घाटाएंगे तो 9,9999 हो जाएगा और नीचे हो जाएक कितना 10,000 multiply कर देंगे तो multiply करने बाद इसकी जो value आएगी 69 और 994 कितनी आएगी यह कितना है 10,000 तो 1, 2, 3, 4 अंग बाद दसमन लग जाएगा तो answer जो आजाएगा 5.9999 यह आजाएगा ओके बहुत ही easily ज़हादा जहाम जमेला है नहीं तो इस तरीके से जो है यह answer आजाएगा नेक्ट कोशन पर लोग बात करते हैं आई होप जो है लास्ट कोशन एक और कोशन कर लेते हैं यहाँ पर है 141 इसको आप लोग भ्यांस देख लिजेगा बहुत ही simple question है 141 यह question यहाँ से आप लोग देख लिजेगा यह कौशन है 141 कह रहा है तीन संख्याओं का योग 98 है यदि पहली और दूसरी संख्या के बीश अनपाथ 2 अनपाथ 3 और दूसरी और तीसरी संख्या के बीश पांच अनपाथ 8 का अनपाथ है तदा दूसरी संख्या ग्यांत कीजिए तो कौश्चन को मैं थोड़ा सा यहां पर इस्टेबल कर दे रहा हूँ आप लोग दिहांस देख लिजेगा यह कौश्चन है 141 यह सुपर 6 जनवरी 2019 में पूंचा गया है 99 रजा की बरती में आप लोग जो भी नेश्ट आगे अपकमिंग चाह 51 प्लस हो अब यहां पे तीन नंबर्स अगर दी हुई है तो उन तीन नंबर का जो है सम दिया हुआ है कितना फ्रेंट्स दिया है 98 यहां पे पहली और दूसरी का अनपाद दिया हुआ है 2 अनपाद 3 और दूसरी और तीसरी संख्या का अनपाद दिया हुआ है तो यहां से अगर हम तीनों का अनुपात निकाल लें ए अनुपात बी अनुपात सी इसकों लोग ऐसे कर सकते हैं दो अनुपात तीन यहां से पांच अनुपात आठ तो यहां से इसकी वैलू भी निकाल सकते हैं इसकी वैलू निकाल सकते हैं पांच हो जाएगा, यहां से 3 हो जाएगा 5 उनि 10, पांटी 15 और यह कितना हो जाएगा, आर्थनुख 24, ऊके अब यहां से कह रहा है कि 3ों का योग किसका, 3ों का योग अगर योग निकालेंगे तो यह हो जाएगा कितना, यह पहली हो जाएगी लोग लिख सकते हैं 49 x is equal to 98 तो x की value यहाँ से कितनी आ जाएगी 2 आ जाएगी जब x की value 2 आ जाएगी तो हमें कौन सी दूसरी number निकाल नहीं है दूसरी number कितनी है 15 x है तो यहाँ से लिखेंगे 15 x 2 that is कितना 30 आ जाएगा दूसरी संक्या कितनी आ जाएगी 30 आ जाएगी बहुत ही simple है डारेक्ट भी कर सकते बस हमें concept पता होना चाहिए कोई trick नहीं है trick हम खुद बनाते हैं हमारा calculation trick बनाता जितनी तरीके से जितनी speed से हम लोग calculate कर लेते हैं वहीं हमारी tricks बन जाती है इसमें ज़्यदा सोचा होचा मत कीजिए कि tricks है क्या है तो tricks पर आप लोग focus करिए ही नहीं एक last question उसको देख लेते हैं उसके पास session को complete करते हैं और बचे वह question जो भी है 5-6 5-6 जो भी है 4-5 question उकल देख लेते हैं यहाँ पर question है यहाँ पर इसको आप लोग देख लीजेगा यहाँ पर 138 अप लोग दिख रहा होगा क्या है 138 लिखा हुआ है यह दो संकूँ की उचाईयों में अनुपात एक अनुपात 4 हो और उनके 200 का अनुपात 5 हो तो उनके आइतनों में अनुपात कितना होगा यहाँ पर क्या दिए हुए है कोन दिए हुए है ठीक है उनकोन की height का ratio दिया हुआ है और उनके diameter का ratio दिया हुआ है उनके volume का ratio find out करना है बहुत ही simple है तो सबसे पहले हम यहाँ पर आइतन निकालना है इसलिए हमें जानना चाहिए कि जो volume होता है किसका, कौन का अगर कौन इस तरीके से बनता है ये क्या है, ये क्या है ये क्या है, इसकी हाइट है तो यहां से यहां तक यह क्या है इसकी का रेडियस है तो यहां से अगर वॉल्यम निकालेंगे तो वॉल्यम जो होता है, वो कितना होता है pi r square h किसका होता है कोन का तो यहाँ पे r1 सबसे पहले एक दिया हुआ है h1 upon h1 upon h2 कितना दिया है एक ratio 4 फिर उसके बद कह रहा है d1 ratio d2 दिया हुआ है यहाँ पे 4 ratio 5 अगर d1 d2 दिया है तो यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं r1 r2 निकाल सकते हैं उस पे भी कोई फरक नहीं पड़ेगा वहीं रहेगा r y2 हो जाएगा उससे वो divide हो जाएगा अब यहाँ पे v1 upon v2 अगर हम लोग निकालेंगे तो 1 upon 3 pi r1 square h1 upon 1 upon 3 pi r2 square h2 तो 1 upon 3 pi cancel out हो जाएगा तो यहाँ से r1 upon r2 का यह whole square हो जाएगा और यह h1 upon h2 हो जाएगा value बस रख देंगे square कर देंगे इसका square कर देंगे तो कितना हो जाएगा यह 4.16 बटे 25 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 1 बटे 4 हो जाएगा इसको काट देंगे 4.16 तो यहां से जो आंसर आ जाएगा 4 ratio 25 यह आंसर आ जाएगा volume का यहां से जो volume मिलेगा वो कितना मिलेगा 4 ratio 25 यही आंसर ओके तो friends आप लोगे इस सर्शन कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा यह अच्छा लगा है कोई problem आ रहे हैं और चैनल को subscribe तक share भी करें ओके थैंक यू टेक केर